हेलो लियो लियो यानी सिंह राशि। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। नमस्ते, मैं सुरेश गौड़ स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने ट्रिपल एस हिंदी टैरो पर। तो आज ये हम ओवरऑल रीडिंग करेंगे जो हेल्थ, WEALTH, CAREER, relation और गाइडेंस के लिए होगी। और ये एक नवंबर से सात नवंबर तक वीकली यानी साप्ताहिक रीडिंग है। और फ्रेंड्स, आप जानते हैं कि ये एक जनरल रीडिंग है, ये सब पर रेजोनेट नहीं होती, तो जिस पर जितनी रेजोनेट होती है प्लीज़ एक्सेप्ट कीजिए, बाकी अपने दोस्तों के लिए, अपने फ्रेंड्स के लिए, औरों के लिए पास कीजिए। तो चलिए चलते हैं यूनिवर्स से पूछते हैं कि एक नवंबर से सात नवंबर तक आपके दिन, आपकी एनर्जी कैसी रहने वाली है। तो चलिए चलते हैं। आपका है हेल्थ के लिए, WEALTH, स्टूडेंट्स, जॉब, ये बिजनेस, ये सिंगल्स, ये relationship एंड लास्ट हमारा कार्ड गाइडेंस के लिए आता है। द चैरियट. आप काफ़ी बहादुर हैं, काफ़ी साहसी हैं, आप हेल्थ वाइज काफ़ी अच्छे दिखाई दे रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आपको थोड़ा सा मेंटली इश्यूज हो सकते हैं। आपको थोड़ा सा अपने दिमाग वगैरह का चेकअप करवा करवाते रहना चाहिए, इस पर ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि आप या जो भी काम करते हैं या तो उसको बिल्कुल ही छोड़ देते हैं या तो बिल्कुल पूरा करते हैं, आप ग्रे लाइन पर नहीं रुकते। तो डिसीज़न, जो भी आप डिसीज़न लेते हैं, चाहे वो आपके लिए गलत हो, चाहे ठीक हो, चाहे आपको नुकसान हो, चाहे फ़ायदा हो, तो आप उसको पूरा करके ही रहते हैं। तो इससे कभी मेंटली इश्यूज हो सकते हैं, दिमाग पर बोझ पड़ सकता है, आप अपनी दिक्कतें, अपनी परेशानियाँ कभी ना कभी बढ़ा सकते हैं, जिससे आपको चेकअप करवाते रहना चाहिए। थोड़ा सा आपको, आप कभी ना कभी डिप्रेशन में भी चले जाते होंगे, तो बाकी कोई बड़ा इश्यूज नहीं है। आप हेल्थ वाइज काफ़ी अच्छे दिख रहे हैं, स्ट्रॉन्ग दिख रहे हैं, ठीक दिख रहे हैं। बस आप अपना थोड़ा सा जो मेंटली इश्यूज हैं उन पर ध्यान दीजिए, डॉक्टर की सलाह लीजिए, चेकअप करवाते रहिए। और जो लोग काफ़ी बीमार थे वो भी काफ़ी इसमें हेल्थ वाइज सक्सेस होते दिखाई दे रहे हैं, कामयाब होते दिखाई दे रहे हैं। कोई ना कोई रास्ता उनको मिल जाएगा, धीरे धीरे करके वो अपनी बीमारी को दूर कर लेंगे। ये भी ये कार्ड बता रहा है कि आप इसमें ज़रूर जीतेंगे, अपनी बीमारी को ज़रूर हरा पाएँगे। द एम्प्रेस, ये WEALTH के लिए है। आप जहाँ भी पैसा लगा लगा रहे हैं या लगाया हुआ है, चाहे वो आपके फाइनेंस में है, बिजनेस में है, जॉब में है, तो आप काफ़ी इसमें ग्रोथ पा सकते हैं, नेम और फेम पा सकते हैं। आप काफ़ी समझदार हैं, आप सब जानते हैं, आप घूमने फिरने में भी काफ़ी विश्वास करते हैं, आप पार्टीज़ वगैरह में जाते हैं, वहाँ भी पैसा काफ़ी लगाते हैं और आप क्रिएटिव पर्सन हैं, आप क्रिएटिव हैं, आप जो करना चाहते हैं आप एक वो सब कर रहे हैं। आप आप एक अच्छी लाइफ जीना पसंद कर रहे हैं, आप एक अच्छी अच्छी लाइफ जीते हैं, आप काफ़ी स्टेबल हैं, काफ़ी कामयाब हैं, काफ़ी तरक्की कर रहे हैं, काफ़ी नेम और फेम पा रहे हैं, काफ़ी ग्रोथ आप आगे भी फ्यूचर में पाते रहेंगे। आप लग्जरी लाइफ जीना पसंद कर रहे हैं और फ्यूचर में भी आप रानी महारानियों की तरह या राजा महाराजा की तरह रहने वाले हैं। आपका आपका फ्यूचर या आपकी आप WEALTH वाइज काफ़ी स्टेबल होते दिखाई दे रहे हैं। ये स्टूडेंट्स के लिए आया है। तो स्टूडेंट्स आप कहीं ना कहीं आप अपने आप में ही घिरे हुए हैं, अपने आप को बांधा हुआ है, आपको समझ नहीं आ रहा है तो के, के किस किस पेपर के लिए तैयारी की जाए, किस एग्ज़ाम के लिए तैयारी की जाए, कहाँ फॉर्म सबमिट किए जाएँ, किस जॉब के बारे में सोचा जाए। तो आपने अपने आप को भी को अपने ही जाल में बांधा हुआ है, अपने आप को घेरा हुआ है। लेकिन जब तक आप इस कंफ्यूजन को दूर नहीं करेंगे, इस जंजाल से बाहर नहीं निकलेंगे, जो आपको मेंटली इश्यूज हैं, जो दिक्कतें हैं, जो परेशानियाँ हैं, उससे बाहर नहीं निकलेंगे तो तो आप अपने करियर को कैसे स्टेबल करेंगे। अगर आप अपने करियर को अच्छा बनाना चाहते हैं, स्टेबल करना चाहते हैं, अच्छा अपना रिजल्ट पाना चाहते हैं, तो आपको सबसे पहले जो ये बंधन है, जो परेशानी दिक्कतें आपने खुद ही क्रिएट कर रखी हैं, उस सबसे आपको बाहर निकलने की ज़रूरत है, तभी आप अपने अच्छा रिजल्ट इसमें पा सकते हैं, अदरवाइज आप इसमें नुकसान उठा सकते हैं। पेज ऑफ पेंटिकल्स, तो ये जॉब के लिए है। कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपको एक नई अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है, नई सक्सेस मिलने वाली है। कोई ना कोई या तो आपको नई जॉब मिलने वाली है, या तो आ, अगर आप ऑलरेडी जॉब में हैं तो कुछ ना कुछ आपको पोजीशन मिलने वाली है, कोई रैंक आपका बढ़ने वाला है, आप आ, कुछ आ, कुछ ना कुछ आपको इसमें रिटर्न्स अच्छे मिल सकते हैं, कुछ इनाम आपको मिल सकता है। तो कई अच्छी नई बिगनिंग, नई शुरुआत आपकी इसमें होती नज़र आ रही है। अगर आप नई जॉब करना चाहते हैं तो उसमें भी आप अपना लक आजमा सकते हैं, उसमें नई बिगनिंग, नई शुरुआत होती इसमें नज़र आ रही है, आपको नई जॉब मिल सकती है। अगर आप मेहनत करेंगे, एफर्ट लगाएँगे तो आप इसमें ज़रूर काम होंगे, कामयाब होंगे और अच्छे सक्सेस भी आप इसमें हो सकते हैं। The tower, तो ये आपके बिजनेस के लिए आया है ये तो द टावर अच्छा सडन चेंज का ये कार्ड है, कुछ ना कुछ चेंज हो सकता है ये जिसके बारे में कोई नहीं जानता। ये अचानक से कुछ कुछ लोगों के लिए बहुत अच्छा भी हो सकता है और कुछ लोगों के लिए ये बहुत बुरा भी हो सकता है। तो इसमें आपको काफ़ी ध्यान देने की ज़रूरत है, संभलने की ज़रूरत है। जी जो सॉरी फ्रेंड्स, मेरे पैर में थोड़ा सा बाटा आ गया है तो मुझे काफ़ी दिक्कत हो रही है, तो इसलिए मैं काफ़ी इधर उधर परेशान हूँ। तो जो जो बिजनेस में काफ़ी सब कुछ अपना गंवा चुके थे, जो ख़त्म हो गया था उनका अचानक से, तो उनको एक उनके लिए अच्छा भी हो सकता है कि एक नई शुरुआत, नई बिगनिंग उनकी हो सकती है। लेकिन जो अच्छे बिजनेस में जा रहे हैं, अच्छा बिजनेस कर रहे हैं, अच्छा पैसा उन्होंने लगाया है, तो हो सकता है कि उनको या तो घाटा हो चुका है या तो उनको घाटा हो भी सकता है। तो आ, उनको सलाह दी जा रही है कि अभी के लिए आप बिजनेस में नया पैसा मत लगाइए, अपने पैसे को रोकिए। नई नई अगर आप नया बिजनेस शुरू करना चाह रहे हैं तो अभी के लिए आप रुक जाइए, कोई बिजनेस शुरू मत कीजिए। इसमें आपको काफ़ी नुकसान हो सकता है, आपको घाटा हो सकता है, आपकी बर्बादी हो सकती है। तो इस सबसे बचने के लिए आपको सलाह दी जा रही है कि अगर आप ऑलरेडी बिजनेस में हैं तो वहाँ भी आपको संभलने की ज़रूरत है। कुछ समय के लिए आप उसमें नया पैसा मत लगाइए और जो पुराना चल रहा है उसमें काफ़ी ध्यान दीजिए, उसको अच्छे से संभालिए। पेज ऑफ वॉन्ड्स, तो ये सिंगल्स के लिए है। आप को कोई ना कोई फॉरेन से लेकर या दूसरे स्टेट से कोई ना कोई अपॉर्चुनिटी, कोई ना कोई प्रपोजल हो सकता है शादी के लिए, कोई ना कोई आपको रिश्ते के लिए या आ, कोई रिश्ता आया हो, कोई शुरुआत हुई हो, कोई बिगनिंग हुई हो। तो आप जिससे प्यार करते हैं, जिससे मोहब्बत करते हैं, आप उससे नई बिगनिंग, नई शुरुआत कर सकते हैं। और लेकिन आपको थोड़ा सा जोश में रहने की ज़रूरत है। ज़्यादा ज़्यादा आप थोड़ा थोड़ा सा भी खुशी मिलते ही आप या थोड़ा सा भी कोई अगर आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है या कहीं भी कुछ मिलता है तो आप थोड़ा सा अकड़ में आ जाते हैं, थोड़ा सा जोश में आ जाते हैं, तो आपको उस जोश से बाहर निकलने की ज़रूरत है, इसमें एक्शन लेने की ज़रूरत है। आप अगर बचपना छोड़कर एक मैच्योर वे में इसमें आगे बढ़ते हैं तो एक इसमें कामयाब हो सकते हैं, एक नई बिगनिंग, नई शुरुआत आप इसमें कर सकते हैं अपने प्यार को लेकर, अपनी मोहब्बत को लेकर, जो आगे जाकर आपके लिए काफ़ी अच्छी साबित हो सकती है। तो ये रिलेशन के लिए है। अगर आप रिलेशनशिप में हैं और या रिलेशन में जाना चाहते हैं या इसको शादी में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आपको किसी बड़े बुज़ुर्ग की, किसी मेंटोर की, किसी गुरु की या जो आपके सामने वाले को या आपको दोनों को एक दूसरे को जानने की ज़रूरत है, पहचानने की ज़रूरत है, किसी की सलाह लेने की ज़रूरत है। और बिना सोचे समझे, बिना सलाह लिए आपको इसमें आगे नहीं बढ़ना चाहिए, अपनी मर्ज़ी से आगे नहीं बढ़ना चाहिए। इसमें किसी ना किसी जने की इसमें आपको सलाह लेने की ज़रूरत है, किसी मेंटोर की, किसी गुरु की या उस बंदे की जो ऑलरेडी आप के रिश्ते को, अपने प्यार को उसको जानते हैं, तो उनकी सलाह लेकर आप इस रिश्ते को आगे बढ़ा सकते हैं, शादी में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर आप उनकी सलाह के साथ शादी करते हैं तो आप इस रिश्ते को काफ़ी कामयाब कर सकते हैं, आगे बढ़ा सकते हैं। किंग ऑफ स्वॉर्ड्स, तो इसमें गाइडेंस का ये कार्ड आया है। इसमें आपको क्लियर कट, चाहे आप बिजनेस के लिए हैं, चाहे ये हेल्थ वेल्थ के लिए है, किसी चीज़ के लिए भी क्लियर करने की ज़रूरत है। हर चीज़ को क्लियरिटी के साथ करने की ज़रूरत है। अगर आप क्लियरिटी के साथ नहीं कर सकते, नहीं करते, क्लियर कट नहीं करते, तो आप इसमें धोखा पा सकते हैं, नुकसान उठा सकते हैं। और थोड़ा सा आपको अपनी वाणी पर भी कंट्रोल इसमें रखने की ज़रूरत है। अगर आप वाणी पर कंट्रोल रख के समय रहते क्लियर कट, क्लियरिटी के साथ हर काम करते हैं तो आप इसमें ग्रोथ पा सकते हैं, इसमें फ़ायदा उठा सकते हैं। और अगर आप इसको क्लियर नहीं करेंगे, इसको इसमें झोल रखेंगे, कोई परेशानी दिक्कत रखेंगे, तो आप इसमें आगे जाकर नुकसान भी उठा सकते हैं। क्लियर कट आपको सब कुछ करने की इसमें सलाह दी जा रही है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स कीजिए। और क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो मुझे मोटिवेशन मिलता है, हेल्प मिलती है। तो आज के लिए बस इतना ही। अपना प्यार और आशीर्वाद मुझ पर बनाए रखिए। तब तक के लिए नमस्ते, thank you so much, bye, take care.